Hey guys, welcome back to our channel the Wheel of Fortune 709 tarot. आप सभी लोगों को मेरा नमस्कार। ओम मणि पद्मे हम ओम साई राम अस्सलाम वालेकुम सत श्री अकाल। मैं हूँ सुरभि, आपकी सुरभि आ गई हूँ फिर से आप लोगों के लिए एक और नया pick a group and pick a bracelet reading लेकर। और इस रीडिंग का जो टॉपिक है आपने देख ही लिया होगा थंबनेल में। टॉपिक कुछ इस तरीके से है कि हमारी पर्सनालिटी को देखते हुए हमारे लिए कौन सा मैरिज टाइप सुटेबल रहेगा, love marriage या फिर Arranged marriage. ओके, ये मैं देखने वाली हूँ। और अगर जैसे ऐसे आ जाता है रीडिंग में कि love marriage आपके लिए अच्छा रहेगा, आप love marriage की तरफ जाएं, तो कारण क्या है, ओके, या Arranged marriage आता है कि Arranged marriage की तरफ आप जाएं वो आपके लिए ठीक रहेगी, तो उसका कारण क्या है। तो ये सब कुछ आज हम देखेंगे इस रीडिंग में। और कोशिश मेरी यही रहेगी कि मैं अच्छे से सब कुछ एक्सप्लेन करूं, फिर भी अगर कुछ रह जाता है तो उसके लिए क्षमा चाहूंगी। ये जो सवाल है पर्सनल रीडिंग में किसी ने मुझसे पूछा है, मुझे लगा कि इस पर मुझे एक जनरल रीडिंग करनी चाहिए। आ, हो सकता है कि सभी के मन में ये सवाल चल रहे हों, राइट? तो अब सभी के लिए रीडिंग लेना तो पॉसिबल नहीं है, और मैं अभी हालांकि कर भी नहीं रही हूँ, अभी पर्सनल रीडिंग्स नहीं मैं ले रही हूँ, मेरा थोड़ा हेल्थ अच्छा नहीं है, तो आ, सिर्फ वीडियो में ही अपनी एनर्जी लगा रही हूँ, अलग से नहीं। सो, बस वही सोचते हुए मुझे लगा कि मुझे ये टॉपिक लेकर आना चाहिए। तो अगर आपको पसंद आए आप मुझे बताइएगा। देखते हैं क्या कुछ आता है आज की रीडिंग में, है ना, वो तो करने के बाद ही पता चलेगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने दो ग्रुप्स रखे हैं। यहाँ पर हैं आपके बर्थ डेट्स, ये ग्रुप नंबर वन हो गया। यहाँ पर बर्थ डेट्स कुछ इस तरीके से हैं। तो अगर आपका बर्थ डेट इनमें से कुछ है, कोई है, तो आपको इस वाले ग्रुप की रीडिंग देखनी है, ठीक है। और अगर इसमें आता है आपका बर्थ डेट तो इस वाले ग्रुप की रीडिंग आपने देखनी है। और अगर आपको बर्थ डेट के हिसाब से नहीं देखना है, अगर आपको अपनी इंट्यूशन से चूज करना है, तो ये दो ब्रेसलेट्स हैं आपके लिए। ये है क्लियर कॉर्ड्स, ये है मून स्टोन, ठीक है। दोनों ही मेरे फेवरेट हैं, तो आप इनमें से एक सिलेक्ट कर सकते हैं जो भी आपको अच्छा लगे, अपनी इंट्यूशन के आधार पर, और अपनी रीडिंग आप देख सकते हैं। जनरल रीडिंग है गाइस, जनरल रीडिंग के जैसे ही देखें, क्योंकि यहाँ पर बर्थ डेट्स हैं तो हो सकता है सभी को लगे कि अरे अब तो ये पर्सनल ही हो गई। जिनसे रेजोनेट कर जाएगी उनके लिए तो हाँ पर्सनल ही है, और जिनसे रेजोनेट नहीं होती है वो बस यही समझ लें कि देखो ये बर्थ डेट्स जो हैं कई सारे लोगों के होंगे, तो हर किसी से एनर्जी रेजोनेट हो जाए ऐसा पॉसिबल नहीं है। अगर आप वैसे भी राशिफल देखते हो तो जरूरी नहीं होता कि हर किसी के साथ वो हो जो हफ्ते में दिया जाता है कि हाँ ऐसा होने वाला है, लेकिन कुछ लोगों के साथ हो जाता है। तो ये बिल्कुल वैसा ही है। तो जितना आपसे रेजोनेट होता है उतना आपने लेना है, जितना नहीं होता है उसको जाने देना है। कंफ्यूज्ड आपको नहीं होना है, परेशान भी आपको नहीं होना है। आप देख लो किस हद तक आपसे रेजोनेट होता है। अगर 80% तक या 70% तक आपसे रेजोनेट होता है ना, तो हाँ एक तरीके से आपकी पर्सनल रीडिंग ही हो गई है। लेकिन अगर उससे भी कम हो रहा है, लाइक 10%, 20%, तो आपको जो गाइडेंस मिलेगा वो आप देख सकते हो, फॉलो कर सकते हो। और नेक्स्ट टाइम अगर फिर से आपको ये रीडिंग पसंद आती है तो मैं लेकर आऊंगी, हो सकता है वो आपसे रेजोनेट कर जाए, ठीक है। जो सच है वो मैंने आपको बता दिया ताकि आप भ्रम में ना रहें, ठीक है।
एंड ये जो रीडिंग है गाइस Timeless है, आप इसको कभी भी देख सकते हो। genderless रीडिंग है तो कोई भी देख सकता है। और 709 tarot फैमिली जो हमारी है, यहाँ पर धर्म और जाति को लेकर कोई भी भेदभाव नहीं होता। आप किसी भी धर्म या जाति के हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता, आप रीडिंग्स देख सकते हैं, गाइडेंस ले सकते हैं। ओके, रही बात पर्सनल रीडिंग्स की, तो मैं अभी नहीं ले रही हूँ पर्सनल रीडिंग्स, नहीं कर रही हूँ बस अभी, क्योंकि ये इच्छा की बात है। अभी अगर मुझे ऑर्डर्स नहीं आए हैं यूनिवर्स की तरफ से तो ऐसा हो जाता है रीडर्स के साथ, जब उनको मैसेजेस मिलते हैं यूनिवर्स की तरफ से, कैसे मैं समझाऊं, जो एंसेस्टर्स हैं, जो Angels हैं, जिनको वो मानते हैं, पूजते हैं, हर एक रीडर के लिए मैं बोल रही हूँ, ओके। तो जब उनकी तरफ से कॉल आता है कि भाई आप अभी ये काम करने लग जाओ, तभी वो करते हैं। अदरवाइज अगर उनको इस तरीके के मैसेजेस आते हैं कि अभी टाइम ठीक नहीं है, तो नहीं करते हम लोग, राइट, क्योंकि वो एक्यूरेसी की बात हो जाती है, है ना। तो अभी मैं पर्सनल रीडिंग्स नहीं कर रही हूँ, मुझे ऐसे कुछ मैसेजेस नहीं आए हैं, आएंगे, मुझे कॉल आएगा, देन फिर से मैं शुरू करूंगी रीडिंग करना और मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगी, आप बिल्कुल भी परेशान ना हो, ओके। उस वक्त अगर आप कनेक्ट होना चाहें तो डिस्क्रिप्शन में जो डिटेल्स दी गई हैं वहां से आप कनेक्ट हो मेरे से। आ, कहीं और से अगर आपको व्हाट्सएप नंबर या मेल आईडी कुछ मिलता है वहां से कनेक्ट आप नहीं होंगे, ठीक है, क्योंकि मैं कभी अपना व्हाट्सएप नंबर या मेल आईडी कमेंट में शेयर नहीं करती, किसी को भी नहीं देती इस तरीके से, तो आप अलर्ट रहें उसके लिए, ठीक है। और हाँ जी, अगर आपको क्रिस्टल्स लेने हैं, आपको अगर एनर्जाइज्ड ब्रेसलेट्स लेने हैं, तो आप हमारा जो ऐप है फैमिली ऐप 709 क्रिस्टल कॉर्नर, वहां से आप ले सकते हो। वहां पर आपको अपना जो डेट ऑफ बर्थ वगैरह है वो देना पड़ेगा। अगर वो आपका नहीं है, डेट ऑफ बर्थ नहीं है, और, और भी डिटेल्स हम मांगते हैं, वो सारी डिटेल्स नहीं है, तो पहले वो कलेक्ट करो और उसके बाद ही आप लेना, क्योंकि फिर मैं एनर्जाइज करूंगी भी और अगर आपकी डिटेल्स फेक हुई तो वो कोई फायदा नहीं करेगा फिर ब्रेसलेट या जो भी पेबल आप लेते हो, ठीक है। तो पहले आप कंफर्म कर लो आपकी बर्थ डेट क्या है और मंथ क्या है, वो सब देख लो, उसके बाद वहां पर आप रजिस्टर कर सकते हो, वहां से आपको ब्रेसलेट मिल जाएगा या पेबल या जो भी चाहते हो वो मिल जाएगा, ओके। एंड अगर आप डेली एनर्जी चेक इन वगैरह देखना चाहते हो या फ्री रीडिंग सेशंस ज्वाइन करना चाहते हो तो आप इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो कर सकते हो, उसका लिंक आपको मिल जाएगा। इस संडे को मैं आने वाली हूँ फ्री रीडिंग सेशन के लिए इंस्टाग्राम पर, तो अगर आप रहोगे तो आपको मिल सकती है, ठीक है। बट मैं बता दूं कि फ्री रीडिंग सेशंस में ऐसा हो जाता है कि थर्टी मिनट्स या फोर्टी मिनट्स का ही टाइम रहता है मेरे पास, वहां पर मैं रीडिंग करती हूँ और कमेंट्स काफ़ी सारे आ जाते हैं, तो सभी को रिप्लाई एक बारी में मिल पाना मुश्किल है। ओके, तो मैं पहले से ही बता दूं, अदरवाइज आप लोग फिर नाराज होते हो कि अरे हम आए आपने रिप्लाई नहीं किया। पॉसिबल नहीं हो पाता इतने सारे कमेंट्स, क्योंकि रीडिंग कर रहे हैं ना कार्ड से, फिर देखना पड़ता है, फिर बताना पड़ता है क्या है क्या नहीं। ऐसा तो है नहीं कि कमेंट आ रहा है अपने मन से कुछ भी बोल दो, है ना। अगर इसी तरीके से रिप्लाई करना है तो, तो सारे हो जाएंगे, लेकिन कार्ड्स निकालो, फिर उनको देखो, उनकी एनर्जीज को रीड करना होता है, मैसेजेस मिलते हैं, तब सामने वाले को रिप्लाई करना होता है, तो टाइम लग जाता है, ठीक है, ऐसा है। ओके गाइस, तो चलिए अब रीडिंग करते हैं, देखते हैं क्या कुछ आता है। All the best. Hello guys, तो अगर आपने चूज किया है क्लियर क्वार्ट्ज को और फर्स्ट ग्रुप को, जहां पर बर्थ डेट्स कुछ इस तरीके से हैं, देख लीजिएगा। तो चलिए देखते हैं आपको love marriage करनी चाहिए या फिर arranged marriage. सुटेबल क्या रहेगा आपके लिए। जस्ट अ मिनट गाइस, तो यहां से देखते हैं, चलिए। Sun, hmm, <clears throat> two of cups, सब कुछ क्लियर है। आई थिंक अगर मैं नहीं भी बताऊं तब भी समझ आ गया होगा कि आंसर क्या है, अगर आप रीडिंग्स देखते रहते हो, पहली बार आए हो तो बात अलग है। सो क्लियरली दिख रहा है यहाँ पे गाइज, आप अगर love marriage करें तो आपके लिए ज्यादा बेटर रहेगा। Arranged marriage ना, देखो ओके बताती हूँ, अगर राशियों से शुरू करती हूँ, अगर आपकी राशि है Libra, Gemini, Aquarius, Capricorn, Virgo, Taurus, Taurus, Aries, Leo, Sagittarius, okay, अगर ये राशियां हैं तो बहुत अच्छी बात है, मतलब फिर तो सीधा एक पर्सनल रीडिंग के जैसे ही समझ लो। अगर ये राशियां नहीं हैं तभी कोई बात नहीं, एनर्जीज रेजोनेट हो रही है ना, काफी है, ठीक है। और मैंने आपको कहा ही कि जनरल रीडिंग है। देखो, अगर आपकी सोच की मैं बात करूं तो आपके हिसाब से शादी जैसा फैसला हमें प्रैक्टिकल होकर करना चाहिए, राइट। इमोशंस में बहकर ये फैसला नहीं लेना है शादी का। हम्म अगर आप थोड़े से फ्लर्टी टाइप हो, फ्लर्ट वगैरह करना आपको पसंद है, तो आप मतलब उतना ही फ्लर्ट करते हो कि ठीक है कोई सीरियस ना हो, हल्के फुल्के हंसी मजाक हो गया एंड दैट्स इट। और जैसे ही आपको लगा कि कोई सीरियस हो रहा है तो आप निकल लिए, क्योंकि आपका विश्वास उसमें नहीं है कि आप किसी को पसंद करें फिर शादी करें। आप पता नहीं क्यों मुझे ऐसा लग रहा है जैसे आप आ, शायद आपकी फैमिली आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, कुछ है ऐसा। आप प्रैक्टिकल होकर जो फैसला लेना चाह रहे हो शादी के लिए वो भी उसी वजह से है। जैसे अगर मैं आपकी एनर्जी देखूं तो ऐसा लगता है आप बहुत रोमांटिक टाइप हो, ओके, बहुत रोमांटिक टाइप, बहुत you know कविताएं लिखने वाले और सॉन्ग्स वगैरह सुनने वाले, लिखने वाले, एंड हो आप रोमांटिक से। वीनस हो सकता है आपका बहुत ज्यादा लाइक कैसे बताऊं, बहुत पावरफुल है, लेकिन कुछ ऐसा है आपके साथ कि आपका जो आ, आपका जो सोल टाइप है ना, वो तो इमोशंस को इंपॉर्टेंस देता है, लेकिन आपको ऐसे बना दिया गया जैसे एक कवच सा आपके ऊपर बना दिया गया कि ये जो इमोशंस है ना, इनको आपने अंदर ही रखना है, ये इमोशंस ऐसे ही फील करने के लिए हैं। हो सकता है आपके घर वालों ने कहा हो कि हाँ तुम्हें फ्लर्ट करना है तो कर लो, तुम्हें रोमांस करना है तो कर लो, लेकिन शादी हमारे अकॉर्डिंग ही होगी और शादी वही होगी जहां पर हम कहेंगे, और शादी ऐसी ही होती है। शादी का मतलब ये नहीं है कि आप किसी से प्यार करें और फिर शादी करें। <clears throat> ओके, शादी का फैसला प्रैक्टिकल होकर लेना पड़ता है और वहां पर इमोशंस की कोई जगह नहीं होती। हमें देखना होता है कि कहाँ से आ, हमारी बराबरी है, कौन हमारे लिए हमें फायदा दे सकता है, कुछ इस तरीके की चीजें। या तो आपकी कंडीशनिंग ऐसी करी गई है, जैसे मैंने कहा ना कि कवच सा है आपके ऊपर, ऊपर से अगर आपके आपको देखो, आपके विचार सुनो, तो आप यही कहोगे कि प्रैक्टिकल होकर हमें फैसला लेना है, लॉजिकल होकर फैसला लेना है, शादी का फैसला हमें इमोशनल होकर नहीं लेना, ये वो, लेकिन अंदर से आप उस टाइप के हो नहीं, ऐसा मुझे फील हो रहा है। अब पता नहीं आपको समझ आ रहा है या फिर नहीं आ रहा, कोशिश तो मैं कर रही हूँ, जो मुझे दिख रहा है मैं आपको बता रही हूँ। सो, आपके लिए क्या है कि अगर आप Arranged marriage करते हो, जिसके चांसेस हाई हैं, मुझे ऐसा लग रहा है कि आप Arranged marriage ही करोगे, सिर्फ इसलिए क्योंकि आपके पेरेंट्स ने कहा, आपके फ्रेंड्स ने कहा, आपके आसपास वाले कहेंगे कि देखो माँ बाप ने इतना किया है, उनकी सुनो, देखो सोसाइटी को देखना चाहिए, देखो ये तो प्यार तो मतलब ऐसा है कि आदत है, उसको बदला जा सकता है, प्यार कुछ नहीं होता, ये सारी बातें इनको फॉलो करते हुए आप Arranged marriage की तरफ जाओगे, लेकिन आपके लिए सुटेबल जो है वो love marriage ही है। Arranged marriage अगर आपकी होती है ना तो दो तीन साल हो सकता है कि चले, पहला साल बहुत अच्छा रहेगा, बहुत एक्साइटमेंट होगा, कनेक्शन बहुत पैशनेट होगा। धीरे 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 करके या तो आप सामने वाले को चीट करोगे या सामने वाला आपको चीट करेगा, और इन दी एंड जो कनेक्शन है वो खत्म होने पर आ जाएगा या फिर खत्म हो जाएगा, ऐसा यहाँ पर दिखाई देता है। ठीक है, तो जो मुझे दिखा वो मैंने क्लियरली आपको बता दिया। अगेन मैं कहूंगी कि जनरल रीडिंग है तो भाई जो आपको ठीक लगे आप वही करें, जो आपको सुटेबल लगता है आप उसी तरफ जाएं। लेकिन अब क्योंकि मैं रीडिंग कर रही हूँ और जो कार्ड्स में आया वो तो मैं बताऊंगी, ठीक है। तो love marriage आपके लिए अच्छा है और आपको मैं यहाँ पर देख रही हूँ ऑप्शंस भी मिलेंगे, लेकिन फिर भी ये भी देख रही हूँ कि आप ऑप्शंस को छोड़कर उस तरफ जाएंगे जो जो दिशा आपकी है ही नहीं। ओके, यहाँ पर कई सारे लोगों के लिए मैं ये देख पा रही हूँ, सॉरी टू से, कि यहाँ पर हो सकता है आपकी दो शादियां हों। पहले आप Arranged marriage करें, उसके बाद वो खत्म हो और फिर आप उससे शादी करेंगे जिसको आप पहले बहुत पसंद किया करते थे, फिर हो सकता है आपने उसको छोड़ दिया हो या फिर आगे ऐसा हो, I don't know, लेकिन ऐसा मुझे दिखाई देता है। अगर आप love marriage करते हो, बेशक आपकी दो शादियां नहीं हैं, लेकिन Arranged marriage अगर आप करते हो तो ये चीजें आप हो सकता है फेस करो। ओके, अब कितने लोगों से रेजोनेट हो रहा है पता नहीं, लेकिन जिनसे हो रहा होगा उनसे तो हंड्रेड परसेंट हो रहा होगा, क्योंकि वो एनर्जीज ही ऐसी हैं, मैं फील कर पा रही हूँ। मार्च, अप्रैल, जुलाई, अक्टूबर, ये जो मंथ्स है ना, ये सिग्निफिकेंट रहे होंगे आपके लिए हमेशा से। कुछ ना कुछ इन महीनों में हुआ होगा। जून का महीना भी आता है, ओके, इसमें भी हो सकता है कुछ ना कुछ हुआ हो, अभी भी हो रहा हो, ठीक है। सो सोल टाइप आपका ऐसा है जो कि love marriage की तरफ आपको पुश करने की कोशिश करता है, लेकिन आपका दिमाग जो है, दिल जो है वो तो love marriage की तरफ है, दिमाग जो है वो Arranged marriage की तरफ है, और दिमाग आपका ज्यादा, मतलब दिमाग पर आप ज्यादा जोर देते हो कि मुझे दिल से नहीं सोचना और ये जो सोल एंड इंट्यूशन की बातें हैं ये बेकार की बातें हैं, इनको एक हद तक ही फॉलो करना चाहिए। इस तरीके के विचार आपके या तो पता नहीं किसने बना दिए, खैर जो भी है, लेकिन आप दिमाग को मतलब ज्यादा वैल्यू देते हो कि दिमाग जो कह रहा है वो सही है, और उसके चलते जो आपको अच्छा लग रहा है उसको छोड़कर आप वो करोगे जो आपको बोला जाएगा कि ये सही है, आप सही समझकर करोगे कि ये सही है, Arranged marriage करना सही है मेरे लिए, बट बाद में आपको ऐसे फील होगा कि प्रॉब्लम हो गई। सो, मैं तो यही कहूंगी कि आप love marriage की तरफ जाएं, सामने वाले को समझें, जानें। और ये जो सोच है कि अरे शादी के बाद सब ठीक हो जा हो जाता है, जो मेरे साथ आएगा मैं उसको अपने जैसा बना लूंगा या बना लूंगी, सब ठीक हो जाता है, वो आपके साथ नहीं चलेगा। एक तो पता है आप थोड़े बच्चों जैसे भी हो, ओके, तो आपको अगर कोई संभालेगा ना तो वही संभालेगा जिसको आपको आपसे पहले से प्यार है। अगर आप किसी के साथ में शादी करते हो फिर सामने वाले से एक्सपेक्ट करते हो कि बच्चों के जैसे वो आपको ट्रीट करे, लाड प्यार करे, तो नहीं हो सकता।
इतना नहीं हो पाता यार। और ये रिस्क ये रिस्की है, मतलब अगर हो गया तो अच्छी बात है और नहीं हुआ तो नहीं हुआ, है ना। love marriage में आपको पता होता है कि सामने वाला कैसा है, आगे जो आपकी इच्छा हो आप वही करें, लेकिन हाँ आपके लिए रहेगी love marriage ही अच्छी। Arranged marriage करोगे तो इश्यूज रहेंगे, ठीक है। और देख लेते हैं <clears throat> कि क्या है आपके लिए। ये कैमरा बड़ा हिलता है, क्या बात है। मुझे ऐसे लग रहा है जैसे कई लोग यहाँ पर ऐसे हैं जो ऑलरेडी मैरिड हैं फिर भी ये रीडिंग देख रहे हैं, पता नहीं क्यों। <laughs> क्योंकि मैंने बोला ना कि आप ल, मतलब love marriage आपको करनी चाहिए, लेकिन आप Arranged marriage की तरफ ज्यादा वेट डाल रहे हो, और हो सकता है कि आप कर चुके हो शादी और फिर ये रीडिंग देख रहे हो, I don't know. Okay, aloneness है, देख लो, creativity, sorry guys, moment to moment, number two, letting go, number eight, rebirth, again वही चीज। आप अगर Arranged marriage करते हो ना तो एक अकेलापन हमेशा फील करोगे, और आप काफी ज्यादा क्रिएटिव हो, ठीक है, काफी क्रिएटिव हो, काफी टैलेंटेड हो, और ये जो टैलेंट है, ये जो क्रिएटिविटी है आपकी तभी बाहर आएगी जब आपके साथ आपका soulmate हो या जिसके साथ में आपको अटैचमेंट लगे। ओके, जब वो आपके साथ होगा तो अपने काम को बड़े ही बेहतर तरीके से कर पाओगे, लेकिन अगर वो नहीं है, आ, आपको ना मतलब कोई एक ऐसा चाहिए इंसान जो आपको हमेशा बूस्ट करता रहे, मोटिवेट करता रहे कि देखो हाँ तुम इस लायक हो, तुम ये कर सकते हो, तुम ये कर सकती हो, तुम करो, है ना। तो वो चीज आपको love marriage में ही मिलेगी, Arranged marriage में चांसेस कम है, क्योंकि जो व्यक्ति आपको मिलेगा ना, आप, आप सडनली उससे वही एक्सपेक्ट करोगे जो कि आप, अगर आप किसी को पसंद करते थे, मुझे ऐसा लग रहा है कि आप किसी को, अगर आप मैरिड हो तो आप शायद किसी को पसंद करते थे, फिर आपने उनको let go किया एंड then आपने Arranged marriage करी, तो मुझे नहीं लगता कि आपको वो चीजें मिल रही होंगी जो उस व्यक्ति से मिलती थी, क्योंकि ये प्यार करने वाला ही दे सकता है। Arranged marriage में भी हो सकता है आपको ये मिले कि कोई आपको मोटिवेट करे, आपको कोई पैम्पर करे, लेकिन उसके लिए आपको टाइम देना पड़ेगा, राइट? आपको टाइम देना पड़ता है कि तुम भी मुझे समझो, मैं भी तुम्हें समझूं, और उतना टाइम आप दे नहीं पाओगे क्योंकि हो आप थोड़े से चाइल्ड लाइक, राइट? ये चीजें वो करते हैं जो, मैं ये नहीं कह रही आप, आप मेच्योर नहीं हो, लेकिन नेचर है ना अपना, थोड़ा सा बचपना सा है आपके अंदर, ठीक है। समझते आप सब हो, लेकिन वो ना क्योंकि नेचर है, मजबूरी सी बन जाती है, हम हैं ऐसे, क्या करें, है ना, वो चीज है। तो देना लेना, वेट करना, धैर्य रखना, अगर आप धैर्य रख भी लो कि चलो ठीक है इसको हम टाइम देते हैं, ये मेरे जैसी बन जाएगी या मेरे जैसा बन जाएगा, आगे चलकर ये मुझे मोटिवेट करेगा, पैम्पर करेगा, ये सब कुछ करेगा, तब तक पता चला आपका ही मन उतर गया जब तक वो तैयार हुआ सामने वाला, राइट। तो वो चीज है आपके साथ। आप अगर ग्रो करना चाहते हो लाइफ में शादी के बाद, तो तभी ग्रो कर पाओगे जब आपको ऐसा कोई व्यक्ति मिले जो आपको माँ बाप के जैसे प्यार करे। ऐसा समझ लो, आपका जो भी हस्बैंड या वाइफ जो भी हो, वो आपको बिल्कुल वैसे ही ट्रीट करे जैसे आपके माँ बाप करते हैं, जिसके साथ में आपकी बॉन्डिंग अच्छी है, जिसके साथ में आपको अटैचमेंट ज्यादा लगता है, माँ के साथ या पिता के साथ, ठीक है। तो आपको वैसा ही कोई ख्याल रखने वाला चाहिए। <clears throat> ये रीजन है, ठीक है, मैंने आपको क्लियरली बता दिया। और देख लेते हैं। I don't know कि आपको समझ आ रहा होगा या फिर नहीं, कोशिश तो मैं बहुत कर रही हूँ कि मैं आपको समझा पाऊं, और मुझे ये भी लग रहा है कि मेरे समझाने के बाद भी यहाँ पर लोग गलत डिसीजन लेंगे और मैं कुछ नहीं कर सकती। <laughs> ओके, समाधि। एक रीजन ये भी है कि जब आप, अंजना यहाँ पर आया है आपके लिए, एक रीजन ये भी है कि आप बहुत ज्यादा एक्साइटेड भी हो जाते हो और उसके चलते सही क्या है गलत क्या है वो भी भूल जाते हो। मैंने कहा ना थोड़े बच्चों जैसे हो। ओके, तो ऐसा भी हो सकता है कि जब आप Arranged marriage करो तो एक्साइटमेंट में आकर आप इतना सब कुछ सामने वाले को दे डालो जितने की उसको जरूरत नहीं है या फिर जिसका वो फायदा उठा सके। ऐसा भी पॉसिबल है। आप देते रहोगे देते रहोगे ये सोचकर दो चीजें होंगी, या तो आप प्रॉपर तरीके से सी, आ, जैसे कि मैंने कहा कि आप चाइल्ड लाइक हो, तो हो सकता है कि आप उतना ना कर पाओ सामने वाले के लिए जितना कि वो एक्सपेक्ट कर रहा है। एक तो ये पॉसिबिलिटीज है। दूसरी पॉसिबिलिटीज, दूसरी पॉसिबिलिटी ये है कि आप इतना कर दो कि जिसकी सामने वाले को जरूरत ही नहीं है, या फिर जो आप दे रहे हो ना उसकी उसके लिए इंपॉर्टेंस नहीं है। ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे कई लोग मुझे बोलते हैं कि भाई हमने यूनिवर्स से ये मांगा, यूनिवर्स ने हमें ये दिया, अब इसकी तो हमें जरूरत थी नहीं। अब हम ये भी नहीं कह सकते कि यूनिवर्स ने हमें कुछ दिया नहीं लेकिन इसकी हमें जरूरत नहीं है तो हम खुश नहीं हैं। तो वो चीज है। हो सकता है अपनी तरफ से आप जो सामने वाले को, अपने पार्टनर को दो, वो चीज आपने तो पूरी दे दी, ठीक है, लेकिन सामने वाले को क्या लगा, इतना भी नहीं लगा, उसको लगा कि अरे ये क्या है, ये मेरे लिए कुछ मायने नहीं रखता।
हो सकता है कि आपको लगे कि जब आप शादी करो तो आप ढेर सारा पैसा दोगे, ज्वेलरी दोगे, है ना, या अगर आप फीमेल हो तो आप सोचोगे कि ठीक है सरप्राइजेस इनको देते हैं, इनको अच्छा अच्छा खाना बना के देते हैं, लेकिन वो चीज़ उनके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, उनको कुछ और ही चाहिए, है ना। तो आप अपना 200% दोगे लेकिन सामने वाला खुश नहीं होगा, तब ये कनेक्शन एंड होगा, ठीक है। तो दोनों ही मैंने चीजें आपको बता दी, या तो आप दे नहीं पाओगे वो जो सामने वाला चाहता है, या फिर आप दोगे तो उसके वो लायक नहीं होगा, मतलब उसको वो संतुष्ट नहीं करेगा। तो इसके चलते Arranged marriage का आगे बढ़ पाना, चल पाना बहुत मुश्किल है, ठीक है। ये यहाँ पर आपके कार्ड्स में आ रहा है। ये हो सकता है आपका नेचर ऐसा हो कि आप देने लग जाते हो बहुत कुछ, ये ले लो, ये ले लो, ये ले लो, फिर सामने वाला जब कहता हो कि मैं खुश नहीं हूं तो आपको वो चीज बुरी लगती हो। ये भी रीजन हो सकता है कि रिश्ता टूटने के चांसेस बने। जरूरी नहीं है कि सभी का टूट ही जाएगा रिश्ता, लेकिन हाँ थोड़ी सी उदासी तो रहेगी कनेक्शन में। तो बेटर ये है कि आप love marriage की तरफ ही जाएं, Arranged marriage नहीं जमेगी आपको, ऐसा समझ लो, ठीक है। रीजन भी मैंने बता दिया कि क्या है। अभी भी समझ नहीं आया है तो वापस से आप मुझसे पूछ लेना कमेंट में कि क्या आप बोल रहे थे, क्योंकि बहुत ही ट्रिकी टाइप सब कुछ था, मुझे नहीं समझ आ रहा कि मतलब ओके। अगर मैं एक बारे में आपको बताऊं तो मैं यही कहूंगी कि love marriage आपके लिए सुटेबल है, Arranged marriage नहीं। क्यों? क्योंकि Arranged marriage में आपको वो नहीं मिल पाएगा जो कि आप चाहते हो। ओके, दैट्स इट। जो भी आपकी इच्छाएं हैं, जो भी आप एक्सपेक्ट करते हो अपने पार्टनर से, हर कोई चाहता है ना कि भाई मेरी शादी हो तो मेरा पार्टनर मुझे, मेरे लिए ये करे वो करे, ऐसा सब कुछ। तो आप जो भी सोच रहे हो ना, वो चीजें आपको Arranged marriage में आपके पार्टनर से नहीं मिल पाएंगी। अब उसके बाद भी अगर आप उस कनेक्शन को चलाते हो आगे तो ये शादी चलती रहेगी, कोई बात नहीं, बहुत से लोगों की चलती है। लेकिन अगर आपने आवाज उठाई और मांग करी तो ये कनेक्शन टूटने के चांसेस हैं 99%, ठीक है। तो ये है यहां पर, ये आपको बताया गया है Angels की तरफ से। ऑलराइट, <clears throat> किसी तरीके का एडिक्शन है ना आपके अंदर तो उसको निकाल दो, ओके। और बहुत ज्यादा ओवरथिंक भी मत किया करो, बहुत कुछ भरा रहता है दिमाग में। एंड कंट्रोलिंग नेचर अगर आपका है तो उसको भी भाई हटाओ, ठीक है। बात करने का ढंग, बात रखने का ढंग, साफ साफ बात करने का तरीका, ये थोड़ा इस पर सुधार करो, ठीक है। <clears throat> आप ऐसे थे नहीं। मुझे ऐसे लग रहा है कि पहले आप love marriage को ही प्रायोरिटी दिया करते थे, लेकिन धीरे धीरे पता नहीं आपके साथ में क्या हुआ या आपके फैमिली मेंबर्स ने ऐसी कंडीशनिंग आपकी करी। आप हो नहीं वैसे, जैसे कि कार्ड्स आ रहे हैं कि Arranged marriage को बहुत इंपॉर्टेंस देते हो, Arranged marriage को इंपॉर्टेंस देते हो, फिर भी रीडिंग देख रहे हो। नहीं पता कि क्या रीजन रहा होगा, लेकिन कुछ तो रीजन रहा है, क्योंकि आप, मैंने देखा ना, आप काफी ज्यादा रोमांटिक हो और love marriage को ही आप प्रायोरिटी दिया करते थे। यहाँ पर मुझे ये भी लग रहा है <clears throat> कि कुछ लोग ऐसे हो सकते हैं जो किसी को बहुत पसंद करते थे और हो सकता है लिव इन में रहे हों, बट डिले करने की वजह से या कास्ट या रिलीजन की वजह से ये कुछ प्रॉब्लम्स हुई और सामने वाला निकल लिया और आपके बेस्ट फ्रेंड के साथ निकल लिया। पता नहीं है किसके लिए मैसेज है, लेकिन कुछ ऐसा हुआ तो जरूर है। उसके बाद से आपने सोचा कि ठीक है Arranged marriage करनी है, ज्यादा इस सब में नहीं पड़ना है, और अगर अच्छा पैसा बन रहा है और अंडरस्टैंडिंग है और फिजिकल होना, आपने उसको ना सब्सटीट्यूट सा बना लिया है कि अगर हम फिजिकल होते हैं हमारी ये जो ओके मैं इतना क्लियरली बोल नहीं सकती गाइस, क्योंकि यहाँ पर बच्चे भी आते हैं रीडिंग देखने के लिए मेरे मना करने के बाद भी, तो आप समझ जाइए। आई I think आपकी सोच ऐसी है कि अगर आप उस तरीके से खुश रहते हैं, आपकी फिजिकल इंटीमेसी आई मीन अच्छी रहती है तो it's okay, love नहीं है तो भी चलेगा, राइट? कुछ वैसा है आपके साथ। ओके, एनीवेज जो भी है, सो ये थी आपकी रीडिंग। आई होप कि आपको पसंद आई हो। आई हो तो प्लीज इसको लाइक करें, रेजोनेट करी हो तो मुझे बताना ना भूलें, चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much watching the video. Take care, love you, bye bye. Hello guys, तो अगर आपने चूज किया है मून स्टोन को और ग्रुप नंबर टू को, जहां पर बर्थ डेट्स कुछ इस तरीके से हैं, देख लीजिएगा। तो चलिए देखते हैं कि आपके लिए कौन सा मैरिज सुटेबल रहेगा और क्यों, love marriage या फिर Arranged marriage. ओके, Three of wands, three of swords, two of cups, wheel of fortune. आप तो love marriage करो या फिर Arranged marriage, दोनों ही आपके लिए अच्छे हैं। <laughs> हाँ जी, बट आपके लिए ना मतलब आपकी जर्नी काफी टफ है। आप ना, मुझे ऐसे लगता है कि आप हमेशा ही दो ऑप्शंस के बीच में या तो फंसे रहे हो या फिर अभी भी ऐसा चल रहा है कि दो से तीन ऑप्शंस आपके सामने आते हैं और डिसाइड करना होता है कि किसके साथ आपको जाना है, फिर शायद सारी ऑप्शंस चले जाते हो, एक भी ना रहता हो। और ऐसी रीडिंग कुछ टाइम पहले भी आई थिंक मैंने करी है, ऐसा कुछ है। हाँ जी, तो ऐसा ऐसा कुछ है। मतलब मुझे यहाँ पर धोखा भी बहुत दिखाई दे रहा है कि कई लोगों ने हो सकता है धोखा दिया हो या आपने किसी को चीट किया हो आ, मजबूरी में या गलतफहमी की वजह से। मतलब कनेक्शंस आपको मिलते हैं और फिर वो टूटते हैं, दिल टूटता है, फिर आप किसी का वेट करते हो, फिर कोई मिलता है, फिर वही साइकिल से ना रिपीट होते रहते हैं, रिपीट होते रहते हैं। लेकिन जो भी है, जो भी है, यहाँ पर आपके लिए जो एनर्जीज आई हैं वो तो ये बता रही हैं कि अगर आप love marriage करोगे वो भी आपके लिए अच्छा होगा, Arranged marriage करोगे तो वो भी चलेगा, ठीक है, दिक्कत नहीं है। अभी आप पर ही बनता है कि आप क्या करो। ओके, और कार्ड्स देखते हैं। राशियों की अगर मैं बात करूं, लिब्रा, जेमिनाई, एक्वेरियस हो सकते हो, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस हो सकते हो, एरीज, लियो, सैजिटेरियस हो सकते हो। थर्ड पार्टी इश्यूज बहुत रहे हैं आपके कनेक्शंस में। थर्ड पार्टी मतलब कोई भी हो सकता है, जैसे कि आप किसी को पसंद करते हो, उसकी लाइफ में कोई है, ट्रायंगल वाली बात, या फिर फैमिली आ सकती है, या फिर फ्रेंड्स, या फिर career, मतलब कोई ना कोई एक वजह रही होगी जिससे कि आपका कनेक्शन हमेशा ही डिस्टर्ब हुआ है। अगर आप रहे हो, अगर आप हमेशा सिंगल ही रहे हो तो हो सकता है कोई ना कोई ऐसी, ऐसा कोई विचार रहा है जिसकी वजह से आप हमेशा सिंगल ही हो, अभी तक सिंगल हो, ठीक है, ऐसा भी हो जाता है। मैं कई बार लोगों को कहती हूँ, जो लोग सिंगल हैं पूछते हैं कि हम कब मिंगल होंगे, कब हमें हमारा soulmate मिलेगा। मैं हमेशा उनको बोलती हूँ कि जब आप मैनिफेस्ट करते हो ना तो बस एक ही एक ख्याल रखा करो कि मुझे मेरा soulmate चाहिए, ठीक है, और बाकी की बातें नहीं सोचा करो। और कई बार ऐसे करते हैं लोग कि बहुत से विचार उनके मन में आते हैं और फिर उसकी वजह से उनका मैनिफेस्टेशन जो है पूरा नहीं हो पाता। तो ये भी एक मतलब थर्ड पार्टी के जैसे ही हम ले लेते हैं कि ये जो सोच है ये कहीं ना कहीं आपको ग्रो नहीं करने दे रही, ठीक है, तो वो हो सकता है रीजन। दी मास्टर, हाँ वही है ना, वही मैं बोल रही थी, देखो। हम्म, अच्छा तो सिंगल ही रहना है क्या? यहाँ पे बहुत से लोग ऐसे हैं जो कि ऐसी सोच रखते हैं कि शादी नहीं करनी, मैं तो ऐसे ही रहना है। तो फिर आप रीडिंग क्यों देख रहे हैं? <laughs> पकड़ लिया मैंने आपको। पॉलिटिक्स, ओके, माइंड, अगेन यहाँ पर मास्टर, यहाँ पर माइंड। हम्म, तो जो चीजें हुई हैं, जैसे कि मैंने कहा कि मुझे धोखा वगैरह दिखाई दिया, उससे आपको ये लगता है कि <clears throat> हैंडल करना रिलेशनशिप या शादी पॉसिबल नहीं है आपके लिए, क्योंकि आप उतने ज्यादा ड्रामे नहीं कर सकते जितना कि लोग एक्सपेक्ट करते हैं। ऐसा हो सकता है कि आपका नेचर वो हो कि आप ना बाबू सोना ये सब नहीं करते, और आपको लगता हो कि इसी की वजह से सामने वाला आपकी लाइफ से निकल जाता है, क्योंकि आप उसको बोरिंग लगते हो, और इसके चलते आपको लगता हो कि ठीक है मेरे अपने गोल्स हैं, मुझे पूरा करना है और मुझे कोई, अ, शादी या रिलेशनशिप में नहीं पड़ना। मिला तो अच्छी बात है, नहीं मिला तो कोई बात नहीं। रीडिंग आप इसलिए देख रहे हो कि अच्छा चलो अगर फ्यूचर में कभी ऐसी, अ, पॉसिबिलिटीज बनी शादी की तो देख लेते हैं कि क्या ठीक रहेगा। और एक ये भी रीजन है आपका रीडिंग देखने का कि ऑप्शंस आते रहते हैं आपकी लाइफ में, तो आपको लगता होगा कि जब आपने सोच लिया है कि आपको शादी नहीं करनी या किसी कनेक्शन में नहीं जाना, तो फिर ये ऑप्शंस क्यों आते हैं बार बार। तो वो भी रीजन हो सकता है जिसकी वजह से आप <clears throat> ये रीडिंग देखते हो। Slowing down, no nothingness, celebration. देखो शादी आपकी होगी, मैं आपको बता दूं, और love marriage चाहोगी तो love marriage होगी, Arranged marriage चाहोगी तो Arranged marriage होगी, और <clears throat> जो भी दिक्कतें हैं वो भी चली जाएंगी, ये साइकिल्स हैं और कुछ नहीं, एक टाइम तक के लिए हैं, उसके बाद नहीं रहेंगे, ठीक है। सेलिब्रेशन है यहाँ पर, फिर से थ्री है, थ्री थ्री थ्री। अच्छा मैं एक आपको एक ब-, बात बताती हूँ जिससे कि आपको इसमें थोड़ा सक्सेस मिल सकता है, वो ये कि, अ, लोगों से ना थोड़ा बनाकर चलो, ओके। यहाँ पर आपकी लाइफ में इश्यूज आते हैं किसी ना किसी तीसरे बंदे की वजह से। आ, मैंने आपको बताई दी आपकी सोच है, सोच पर तो कंट्रोल करो ही, अगर कुछ नेगेटिव सोचते हो तो उस पर तो कंट्रोल करो ही, लेकिन अगर कुछ और लोग आते हैं आपके, अ, लाइफ में इंटरफेयर करने के लिए तो उनसे थोड़ा बनाकर चलो, ओके। अगर बहुत तीखा बोलते हो, कड़वा बोलते हो और ये सोचते हो कि हम तो सच बोलते हैं, इन्हें बुरा लग जाता है तो हम क्या करें, बुरा लग जाता है तो कोई बात नहीं आपके सच बोलने से, लेकिन वो आपका बिगाड़ भी कर देते हैं, ओके। तो अपनी बात कहो, ऐसा नहीं है कि चुप हो जाओ, वो नहीं कह रही मैं, मैं खुद बोलती हूँ लोगों को सच बोलने के लिए और मैं खुद बोलती हूँ <laughs> ठीक है। तो चुप नहीं रहना है, लेकिन थोड़ा तरीका चेंज कर लो, जिस तरीके से बात करते हो ना वो, वो तरीका थोड़ा चेंज कर लो, ओके। आप ना लोगों को थोड़े से रूड लगते हो, मूडी टाइप, रूड, मन किया तो बात कर रहा है, कर रही है, नहीं तो निकल ली, निकल लिया, कुछ बताना नहीं है, कुछ कहना नहीं है, ठीक है? तो वो थोड़ा खुद को चेंज करने की कोशिश करो। आपकी शादी भी होगी, क्योंकि यहाँ पर मुझे ये लग रहा है कि रीडिंग देख रहे हो उसके बाद भी एनर्जीज ऐसी आ रही है जैसे आपको लग रहा है शादी हो, होगी ही नहीं या मैंने करनी ही नहीं है। <laughs> तो शादी करो, शादी होगी भी आपकी, उसमें कोई दिक्कत नहीं है और शादी आपकी अच्छी रहेगी, मैरिड लाइफ आपकी अच्छी है, ओके? लेकिन थोड़ा सा बनाकर चलना पड़ेगा, थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा, ठीक है? ऐसा है यहाँ पे आपके लिए। और देख लेते हैं। और अगर आप कॉम्प्रोमाइज नहीं करना चाहते तो आपकी मर्जी, मैं कभी किसी को फोर्स नहीं करती इस फैसले के लिए, शादी के लिए या किसी भी चीज के लिए कि आप जबरदस्ती कोई काम करो। अगर आपको लग रहा है कि आप सिंगल रह सकते हो तो आपकी मर्जी है, मतलब आपको फैसला करना है, मैं कोई नहीं होती बोलने वाली। यहाँ पर तो जो कार्ड्स आ रहे हैं वो मैं आपको बताती जा रही हूँ बस। ओके, लक्ष्मी <clears throat> एंड यहाँ पर आपके लिए आया है ओके बात हनुमान, ओके। बहुत उदासी सी है आपके जीवन में, मैंने आपको बोला था ना, बहुत उदासी सी है। और इस उदासी के चलते तो आप कभी भी कुछ भी मैनिफेस्ट नहीं कर सकते। आप हो बहुत अच्छे मैनिफेस्टर, लेकिन ये लगातार जो साइकिल्स चले हैं ना, इसकी वजह से उदासी हो गई है कि अब तो कुछ नहीं हो सकता, शादी वादी, love marriage, arranged marriage, कुछ भी नहीं हो सकता। आप हो बहुत पावरफुल, लेकिन आपको याद नहीं है ये चीजें, क्योंकि ये सब कुछ हुआ है ना, बहुत कुछ, इसकी वजह से भूल गए हो आप। बट आप बहुत पावरफुल हो, पता है। मैं आपको यही सजेस्ट करूंगी कि वापस से मैनिफेस्ट करो और अगर पॉसिबल हो तो माँ लक्ष्मी की पूजा करो, अगर आप पूजा पाठ में मानते हो तो। नहीं मानते हो तो आप विजुलाइज कर सकते हैं अबंडेंस के लिए। जो भी अफर्मेशंस हैं टू अट्रैक्ट अबंडेंस, वो अफर्मेशंस आपको चैंट करने हैं every day in the morning and before you go to bed, okay. अगर आप ये करते हो तो आप देखना दो से तीन महीनों में ही आपको पॉजिटिविटी नजर आएगी आपकी पर्सनल लाइफ में, ठीक है। फिर आप Arranged marriage करो या love marriage करो, आपको रिश्ते भी मिलेंगे अच्छे। अभी मैं देख रही हूँ कि रिश्ते अगर आते भी हैं तो शायद वो आपको पसंद नहीं आते या फिर वो आपको पसंद नहीं करते, ऐसा हो जाता है। तो ऐसे रिश्ते आएंगे जो हाँ बिल्कुल आपको सूट करेंगे और जिनको आप सूट करोगे, ठीक है। और फिर जो चाहो आप कर सकते हो, love marriage करो या Arranged marriage करो, कुछ भी करो, ठीक है, आप पर बनता है। ऑलराइट, तो ये चीजें आपको करनी है। या तो माँ लक्ष्मी की आप पूजा करने लग जाओ। अभी आप सोचोगे कि शादी के लिए माँ लक्ष्मी की पूजा क्यों? माँ लक्ष्मी ना अबंडेंस की देवी है। सभी लोग ना पैसा पैसा करते हैं कि माँ लक्ष्मी को तभी पूछते हैं जब पैसा चाहिए, ऐसा नहीं है। माँ लक्ष्मी हेल्थ भी देती हैं, वो सब कुछ देती हैं जिससे कि आप सुखी रहो, सुख देती हैं वो, ठीक है। तो ऐसा है। तो अगर आप मानते हो पूजा पाठ में तो माँ लक्ष्मी की पूजा करना शुरू कर दो, और अगर आप पूजा पाठ में नहीं मानते तो मैं फिर से फोर्स नहीं करूंगी। तो आप ऐसे अफर्मेशंस चैंट करो जो कि अबंडेंस के लिए आते हैं, जिन, जिनमें वर्ड यूज हो अबंडेंस, ठीक है, वो आपने करना है। <clears throat> और क्या करना है, synchronicities, be mindful of conflict, become better, and then ये पहले वाले पाइल में भी आया था, डेयर टू बी क्रिएटिव। थोड़ा सा ना आपको ये भी आ, कम करना है, सामने वाले को कंट्रोल करना, क्योंकि कुछ चीजें आपको, मैंने आपको पहले ही बोला, थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा। आप भी करो, सामने वाले से अगर करवाना है कॉम्प्रोमाइज तो आपको भी थोड़ा करना पड़ेगा, ठीक है। और जितना हो सके बात करो, लेकिन बहस नहीं। आपका झगड़ा हो जाता है, बहस हो जाती है, तो उससे थोड़ा बचना है आपने। मैंने वही कहा कि थोड़ा बनाकर चलो, ठीक है। और जो मैंने करने के लिए कहा है, अगर आपको ठीक लगे तो आप कर सकते हैं। वैसे मुझे यही लग रहा है कि रीडिंग देखने के बाद भी शायद आप फॉलो ना करें, क्योंकि आप थोड़े से जिद्दी हैं। आप रीडिंग देखेंगे भी तब भी आप यही कहेंगे कि अरे तुम्हें क्या पता, मुझे पता है मेरी सिचुएशन क्या है। बेशक आपको पता है, तो आप जो आपको ठीक लगे आप वो कर सकते हैं, लेकिन कार्ड्स में ऐसा ही आ रहा है, ठीक है। शादी भी आपकी होगी, Arranged marriage आप चाहें तो करेंगे, love marriage आप चाहें तो करेंगे, यानी कि आपकी मैनिफेस्टेशन पर डिपेंड करता है। मैनिफेस्ट करो वो हो जाएगा, लेकिन थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज करना है, ओके। <laughs> थोड़ी सी अकड़ है वो थोड़ी कम करनी है, ठीक है। तो ये थी आपकी रीडिंग, आई होप कि आपको पसंद आई हो। आई हो तो प्लीज इसको लाइक करें, रेजोनेट करी हो तो मुझे बताना ना भूलें, चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much watching the video, take care, love you, bye bye.